नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel एवं multi language business TV channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज के इस विशेष एपिसोड में गौरतलब है, आज हम आपको देश के विभिन्न हिस्सों में MS ingot, old iron scrap, billet के भाव आपको अवगत कराएंगे। साथ ही साथ स्टील लोहे के क्या ट्रेंड आने वाले एक से दो दिन में रह सकता है, इसके ऊपर विशेष चर्चा करेंगे। गौरतलब है, देश का पहला चैनल जो आपको अग्रिम विश्लेषण देने का प्रयास करता है। आज लोहे के भाव में तीन सौ रुपये से एक हज़ार रुपये तक की गिरावट अलग अलग आइटम्स में देश के विभिन्न हिस्सों में देखी गई थी, जिसका अग्रिम अनुमान हमने आपको पहले दिया था। आज अट्ठारह जनवरी सन दो हज़ार बाईस लगभग दो बजे MS Ingot के प्राइस देश के विभिन्न हिस्सों में इस प्रकार रहे। मंडी गोविंदगढ़ के अंदर छियालीस हज़ार सात सौ, दो सौ रुपये की गिरावट दर्ज हुई। भिवाड़ी में सैंतालीस हज़ार तीन सौ के भाव बताए गए और दुर्गापुरा के अंदर छियालीस हज़ार पाँच सौ के भाव बताए गए, इसमें सौ रुपये की गिरावट दर्ज है। कोलकाता में सैंतालीस हज़ार चार सौ, सौ रुपये की तेज़ी और लुधियाना के अंदर भी सौ रुपये की तेज़ी के साथ छियालीस हज़ार तीन सौ के भाव बताए जा रहे हैं। मुंबई के अंदर अड़तालीस हज़ार के भाव MS Ingot के हैं। ओल्ड आयरन स्क्रैप की प्राइसेस के अंदर मंडी गोविंदगढ़ पैंतीस हज़ार दो सौ, दो सौ रुपये की गिरावट, मंडी मेल्टिंग अड़तीस हज़ार दो सौ, दो सौ रुपये की गिरावट और एंड कटिंग चालीस हज़ार, इसमें भी दो सौ रुपये की गिरावट देखी जा रही है। जयपुर में सैंतीस हज़ार तीन सौ के भाव बताए जा रहे हैं और लुधियाना के अंदर उनतालीस हज़ार तीन सौ के भाव हैं। MS Billet के जो प्राइसेज हैं उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। मंडी गोविंदगढ़ के अंदर छियालीस हज़ार नौ सौ के भाव हैं, दो सौ रुपये की गिरावट है। भावनगर के अंदर अड़तालीस हज़ार एक सौ के भाव हैं और भिवाड़ी के अंदर सैंतालीस हज़ार छः सौ के भाव हैं। दुर्गा, दुर्गापुर के अंदर सैंतालीस हज़ार के भाव हैं, तीन सौ रुपये की गिरावट है और गोवा के अंदर सैंतालीस हज़ार के भाव बताए जा रहे हैं। हैदराबाद के अंदर छियालीस हज़ार छः सौ, चार सौ रुपये की गिरावट, इंदौर छियालीस हज़ार चार सौ, सौ रुपये की गिरावट, जयपुर के अंदर दो सौ रुपये की गिरावट के साथ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के भाव बताए जा रहे हैं और कोलकाता अड़तालीस हज़ार एक सौ यानी सौ रुपये की गिराव, सौ रुपये की तेज़ी है। लुधियाना में MS Billet प्राइस जो है छियालीस हज़ार सात सौ, सौ रुपये की तेज़ी। मुंबई सैंतालीस हज़ार रुपये यानी एक हज़ार रुपये की बड़ी गिरावट MS Billet के अंदर मुंबई में दर्ज हुई है, सैंतालीस हज़ार के भाव। रायगढ़ पैंतालीस हज़ार एक सौ, तीन सौ रुपये की गिरावट, रायपुर पैंतालीस आठ सौ और राहुल केला के अंदर पैंतालीस हज़ार दो सौ के भाव हैं। मुजफ्फरनगर के अंदर छियालीस हज़ार एक सौ के भाव हैं। ये भाव आपको आज 18 जनवरी सन 2022, समय लगभग 2 बजे के आसपास के हैं। दोस्तों, financial astrology और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर हमारा कैलकुलेशन, हमारा विश्लेषण ये कहता है कि अगले 2 से 3 ट्रेडिंग सेशन के अंदर स्टील के प्राइसेस के अंदर गिरावट की संभावनाएं बनेगी। एक बहुत महत्वपूर्ण चर्चा मैं आपसे कर रहा हूं कि अगले लगभग 15 दिन के अंदर बहुत बड़ा उतार चढ़ाव आने की संभावना है। यदि आप हमारे पिछले एपिसोड्स देखेंगे, पंद्रह दिन पहले के, 20 दिन पहले के या एक महीने पहले के, हमने आपको तेज़ी आने से पहले तेज़ी की, की सूचना दी थी और मंदी आने से पहले मंदी की सूचना दी थी, जो कि अक्षरशः सत्य साबित हुई। दोस्तों, ये न केवल स्टील अपितु सोयाबीन, सरसों, कॉपर, एल्युमिनियम, सोना चांदी, शेयर बाजार, इन सभी पर हमारा जो विश्लेषण, जो फंडामेंटल एनालिसिस और financial astrology के संयुक्त प्रयासों से आप तक पहुंचाया जाता है, वो सत्य साबित हो रहा है। उम्मीद है कि सभी दर्शकों ने इसको बहुत पसंद किया है। आपको भी यदि हमारा प्रोग्राम पसंद आता है तो उसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और यदि आप आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन यानी घंटी के निशान को टैप करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच, पहुँचाई जा सके। गौरतलब है, यदि कल हमारे लाइव प्रोग्राम को आप देखें तो हमने आपको निफ्टी के ऊपर गिरावट की अग्रिम संकेत दिए थे, जो आज सत्य साबित होते देखे जा रहे हैं। आज मॉर्निंग के अंदर बुलियन के ऊपर भी हमारी जो भविष्यवाणी है बिल्कुल सत्य साबित होती देखी जा रही है। तो दोस्तों, सोना चांदी हो या फिर loha steel, शेयर बाजार हो या फिर कृषि जीन्स, इन सभी पर हमारा अग्रिम अनुमान लगभग सत्य साबित होता है। चाहे वो जीरा धनिया हो, स्पाइसेज हो, लाल, लाल मिर्च, काली मिर्च हो, या फिर ऑयल सीड में सोयाबीन हो, सरसों हो, ग्राउंड नट यानी मूंगफली हो, इन सभी पर हमारा अनुमान विशेष सत्य साबित हो रहा है। आप भी देख सकते हैं। आप यदि पेड सर्विसेज चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.